हेलो दोस्तों, Justdial के बारे में बात करेंगे। इंटरेस्टिंग बिजनेस है और एक ट्रांसफॉर्मेटिव टाइम से ये गुजर रहा है। यहाँ पर क्या चेंजेस हो रहे हैं उसके बारे में समझेंगे। 29 तारीख को रिजल्ट्स आने वाले हैं, प्रीव्यू करेंगे इंपॉर्टेंट बिजनेस नंबर्स का, यहाँ पर क्या चल रहा है सब कुछ बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी दे दें इनके प्रोमोटर ग्रुप के बारे में जो कि चेंज हुए हैं। और अभी जो प्रोमोटर है वो है रिलायंस। रिलायंस सबसे बड़ी कंपनी है इंडिया में और रिलायंस रिटेल वेंचर्स जो है अभी Justdial को लगभग 67% ओन करती है। तो ये एक बहुत बड़ा चेंज हुआ है जब हम Justdial की बात कर रहे हैं और रिलायंस का यहाँ पर इंटर होना एक इंटरेस्टिंग बना देता है Justdial के स्टॉक को। रिजल्ट्स के बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर टोटल अगर आप देखेंगे फॉरेन इन्वेस्टर्स 3.71% है, डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स 7.9% और इंडिविजुअल्स 10.73% का उनकी हिस्सेदारी है। अब ये दिसंबर के डेटा है, बिल्कुल देख लीजिए। मार्च में ये डेटा चेंज होंगे और जब ये रिजल्ट्स आएंगे तो हम आपके सामने लेकर आएंगे। अब Justdial करती क्या है, आपको कुछ भी सर्च करना है, चाहे आसपास में कोई रेस्टोरेंट हो या फिर कोई कॉन्ट्रैक्टर हो, रिपेयर या सर्विस का सामान हो, वो काम Justdial के द्वारा होता है। उसके अलावा सर्च के अलावा भी अगर आपको कैब बुक करनी है, फ्लाइट टिकट बुक करनी है, ट्रेन टिकट बुक करनी है, बस टिकट बुक करनी है, रिचार्ज करना है, तो ये सब भी काम अभी Justdial कर रही है। और अभी इंडिया मार्ट हमने देखा एक बहुत बड़ी सक्सेस स्टोरी है और उनका बी टू बी में बहुत बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म था। तो सिमिलरली Justdial भी जेडी मार्ट के जरिए यहाँ पर आने की कोशिश कर रही है, यहाँ पर डिसरप्शन लाने की कोशिश कर रही है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, क्योंकि इंडिया मार्ट को जो प्रीमियम वैल्यूएशन मिला हुआ था ये बी टू बी के लिए मिला हुआ था, अब यहाँ पर क्या Justdial बड़ा कुछ कर पा रही है, इंटरेस्टिंग रहेगा देखना। अब क्या हो रहा है बिजनेस पे, तो सबसे पहले चूंकि ऐप, ऐप का बिजनेस है, यहाँ पर इंटरनेट का बिजनेस है, तो यहाँ पर कितने विजिटर्स आ रहे हैं, तो टोटल आप विजिटर्स देखेंगे 14.2 करोड़ आए हुए हैं quarter थ्री में, जो कि क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री आपको नीचे जाता हुआ मिलेगा। तो क्वार्टर थ्री से क्वार्टर फोर कितना ऊपर है वो हमको पता चलेगा। अब प्री कोविड आप देखेंगे, जैसे quarter four F Y twenty में तो लगभग आप देख सकते हैं ये प्री कोविड का डेटा है, तो ये 13.9 करोड़ के आसपास था और पिछले साल आप देख सकते हैं 12.9 करोड़ के आसपास था। तो अभी कितना इंक्रीज हुआ है, डिक्रीज हुआ है, हमको पता चलेगा। फिर रेटिंग एंड रिव्यूज, कितने यूजर्स इंगेज हो रहे हैं, तो ये अभी आप देख सकते हैं क्वार्टर थ्री में आप देख सकते हैं 12.5 करोड़ है। सिमिलरली कोविड से पहले जो क्वार्टर फोर था आप देख सकते हैं यहाँ पर 10.9 करोड़, मतलब 11 करोड़ के आसपास था, जो कि पिछले साल जनवरी से मार्च में ये भी यहाँ पर थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। तो ये तो ओवरऑल हम देख रहे हैं इंक्रीजिंग ट्रेजेक्टरी है, तो ये किस हिसाब से होता है हमको पता चलेगा। फिर एक्टिव लिस्टिंग्स यहाँ पर क्या है, तो टोटल लिस्टिंग अगर आप देखेंगे तो 3.1 करोड़ की यहाँ पर लिस्टिंग आपको देखने को मिलेगी, जो कि इंक्रीज हो रही है। तो जैसे जो quarter फोर में आप देख सकते हैं 2.94 करोड़ की लिस्टिंग थी। तो ये कैसा ट्रेजेक्टरी है वो हमको पता चलेगा। अब नंबर्स, अब नंबर्स पर आपने देखा होगा Justdial ने बहुत ही अच्छा रिटर्न नहीं दिया हुआ है और बहुत हद तक नंबर्स से पता चल रहा है। आप मार्जिन्स भी देख सकते हैं, क्वार्टर वन में आप देखिए लॉस उन्होंने बुक किया हुआ था, आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिर क्वार्टर टू में आप देख सकते हैं फिर से उनका प्रॉफिट में आया, क्वार्टर थ्री में फिर से यहाँ पर जो है प्रॉफिट कम हो गए। तो ये एक चीज है जो बिल्कुल देखने की रहेगी। मार्जिन 6.3 परसेंट है अभी, जो कि पहले इनफैक्ट प्री कोविड आप देखिए 30 परसेंट का मार्जिन इंजॉय किया करती थी कंपनी, जो अभी बहुत ही अनस्टेबल हो गए हैं खासकर कोविड के टाइम से। तो अभी क्या मार्जिन में क्या इंपॉर्टेंट रहेगा हमको देखने को मिलेगा। इंटरेस्टिंग चीज Justdial को अगर कोई चीज बनाती है तो वो है उनके पास कैश। दोस्तों जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए Justdial का मार्केट कैप कितना है, ये आपके लिए प्रश्न है। अब देखिए उनके पास टोटल कैश अगर आप देखेंगे तो ये छोटा अमाउंट नहीं है, ये टोटल 3770 करोड़ के आसपास का कैप जो है कैश है। और मार्केट कैप जो है वो तो आप मुझे बताएंगे ही, मार्केट कैप के हिसाब से आप देखेंगे तो कैश बहुत ज़्यादा है और ऐसा कंपनियां बहुत कम मिलती है जहां पर मार्केट कैप कम होता है और कैश जो है एक अच्छे लेवल पर होता है। तो ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, कैश लेवल जो है अभी कंपनी के पास बहुत ही स्ट्रांग है और ये एक इंटरेस्टिंग Justdial को बनाता है। ओवरऑल ये सब नंबर्स हैं आपके लिए। आप क्वार्टर थ्री में आप देख सकते हैं 158 करोड़ का ऑपरेटिंग रेवेन्यू था, जो कि ईयर ऑन ईयर थोड़ा सा डिक्रीज हुआ था। क्वार्टर टू अगर एफ वाई ट्वेंटी टू के साथ कंपेयर करें थोड़ा सा चेंज हुआ था। तो रिजल्ट्स में बहुत कुछ बताने जैसा या बहुत ही इंटरेस्टिंग नहीं है। मार्जिन्स भी बहुत फ्लक्चुएट अभी कर रहे हैं, बट रिलायंस ने यहाँ पर एंट्री ली है, क्या कुछ ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है जो इन्वेस्टर्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ये सब चीज़ें हमको पता चलेगी जब रिजल्ट्स आएंगे क्वार्टर फोर के। ओवरऑल प्रॉफिट्स के नंबर लास्ट में आपके साथ मैं शेयर कर दूं। इनफैक्ट तो प्रॉफिट्स 19 करोड़ का हुआ है और टोटल क्वार्टर थ्री जो एफ वाई ट्वेंटी वन में लगभग 50 करोड़ का प्रॉफिट था। तो ये सब नंबर्स जो है अभी आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं, लेकिन इंटरेस्टिंग होगा अगर ये ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं और अगर कुछ टर्न अराउंड जैसा देखने को मिलता है तो फिर स्टॉक बिल्कुल इंटरेस्टिंग हो सकता है। हाई रिस्क इन्वेस्टर्स ही यहाँ पर फर्दर स्टडी के लिए देख सकते हैं। फिलहाल चूंकि बहुत ही वॉलेटिलिटी है, ऊपर नीचे बहुत हुआ है परफॉर्मेंस, तो इसीलिए लो रिस्क इन्वेस्टर्स जो कंसिस्टेंट स्टेबल जो बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं उन इन्वेस्टर्स के लिए फिलहाल Justdial नहीं है, हाई रिस्क इन्वेस्टर्स के ही स्टडी के लिए है। और जरूर बताइएगा मार्केट कैप कितना है और जो मैंने कैश पोजीशन बताया, तो आपको यहाँ पर एक बहुत बड़ी इंसाइट मिलेगी। धन्यवाद, आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। Thank you very much दोस्तों, धन्यवाद।